तो यूपी की जीत का हीरो कौन है यह सवाल आज पूछ रहे हैं आपसे क्योंकि आप हमसे पूछ रहे हैं कि आखिर कौन से मुद्दे पर जीत हुई और कौन से मुद्दे पर साइकल का टायर पंचर हुआ यह आप हमसे पूछ रहे हैं इसके आज हम बात कर रहे हैं कि मुद्दा आपका में जो आपका मुद्दा है उसी पर आज चर्चा हो रही है उसी पर बाच्चीत हो रही है इसी को लेकर हम बात कर रहे हैं लेकिन आज सीधा सवाल यह है कि आखिर यह जो जीत हुई है इसके पी इन सबी चीजों को लेकर बात करेंगे लेकिन एक और चीज़ कहेंगे कि ये भी बात होने लगी है कि समिक्षा करेंगे लेकिन समिक्षा कब तक करेंगे अब तो समिक्षा हर बार अकर समिक्षा करेंगे तो समिक्षा की भी दरसल परिक्षा है कि हर बार कितनी परिक्षा इसको लेकर बातचीत करेंगे और साथ यसाथ विश्लेशन करेंगे कि आखिर योगी आधितनाथ की जीत में कौन सा जादू चला है कौन सा मैजिक है जो बरकरार है ब्रांड मोदी जारा चला है या फिर योगी आधितनाथ खुद अभी योगी ब्रांड बनकर उभर चुके है और ये बुल्डोजर इतना कैसे चल गया भाई ये बुल्डोजर जो सुरक्षा का मुद्धा था उसको लेकर चला है इन सभी मातोग पर बातचीत करेंगे आज लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि कल उत्तर प्रदेश में इतिहास रच गया है उत्तर प्रदेश में इतिहास रचा है योगी आधितनाथ ने योगी आधितनाथ अपना कारेकाल दोबारा दोहराने जा रहा है तो उत्रप्रदेश में सियासत के लेवल पर कोई परिवर्तन नहीं हुआ अक्रेश आदब काफी पीछे रह गए और बीजेपी काफी आगे चली गई मतलब पूर बहुमत से काफी आगे चली की बीजेपी लेकिन इसको लेकर जो चर्चाएं है वो दरसल ये है कि छोटे छोटे जो दल थे जिन्होंने सपा का साथ लिया सपा की साइकल पर सवार होके जो मंजिल की और बढ़ रहे थे अब वो कहां जाएंगे उनका क्या होगा उनका राजनितिक भविश्य क्या है इसको लेकर चर्चा करेंगे दूसी तरफ चर्चा ये करेंगे कि बीजेपी का कौन सा मैजिक सबसे जादा चला लोग कहरें राशन लोग कहरें राशन सबसे जादा चला लेकिन अखिले इशादव ने कहा था कि अगर उन्हें बना देंगे तो पांच साल तक राशन फ्री एक किलो घी भी लीजिए और सरसों का तेल भी लीजिए तो वो कहा गया तो वो मैजिक भी चलना चाहीता वो मैजिक भी चलता हुआ नजर नहीं आया आखिर इशादव का इसके साथ यसाथ आखिर हाथी का क्या रोल रहा तो हाथी के रोल को लेकर जब बात कर रहे हैं तो लोग कह रहे हैं और लोग दुबी जुबान के साथ कह रहे हैं कि हाथी तो दरसल कमल के फूल के साथ था और हाथी का जो वोट बैंक था वो कमल का फूल लेगा इसके साइकल पीछे रहे हैं तो ये सारी बाते हैं जो कि इस वक्त उत्तर प्रदेश की सियासत में उत्तर प्रदेश के माहौल में उत्तर प्रदेश के मौसम में गर्मी पैदा करें और जब गर्मी का जिक्र होता है उत्तर प्रदेश में तो अब गर्मी दर असल सियासत का भी रूप ले चुके तो सियास और इस चर्चा पर आज अब एक लंबे समय तक आप खर्चा करेंगे इस पर कि आखिर अब समिक्षा का वक्त बचा है क्या अब समिक्षा का वक्त है कि आप 2017 में आ रहे आपने कहा कि समिक्षा करेंगे समिक्षा करेंगे अब 2022 में आ रहे तो समिक्षा करेंगे समिक्षा करें लेकिन जैसा कि मैं कहा रहा हूं कि समिक्षा भी पूछ रही है कि आखिर कब तक उसकी परिक्षा करेंगे कब तक उसकी परिक्षा लेंगे और एक और चीज की उत्तर प्रदेश पे कॉंग्रेस पार्टी देश की सबसे बड़ी है सेंटर पार्टी बीजेपी की बात है लेकिन कॉंग्रेस की भी बात है इस देश पे सबसे जादा गॉवर्नेंस की है कॉंग्रेस तो कॉंग्रेस पार्टी आखिर है कहा और उत्तर प्रदेश जो सबसे बड़ा सूबा है कहा ज पाएंगे उत्तर प्रदेश में ग्राउंड पर कुछ हो ही नहीं पाएगा तो कैसे चलेगा बात प्रेंका गांधी की कर रहा हूं प्रेंका गांधी 2017 में राहूल गांधी आये थे और 2022 पी बहन प्रेंका गांधी आए तमाम जगां नज़र आई जहां जहां कोई भी घटना ह लेकिन लेकिन ये बात है कि आखिर 2024 पे कैसे क्या करेगी कॉंग्रेस क्या छोटी छोटी जो पाटिया है इनको मिलकर ही अब बीजेपी से फाइट करनी होगी 2024 बे और 2027 के लिए क्या अब इंतिजार कर रहे हैं अखिले इस चादव तो 2027 में 27 पे क्या कुछ करेंगे इसको ल प्रशितिक विश्वरशक है मझुष्तिवारी साब है कॉंग्रेस से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं लेकिन उनका फोटो आरा इसके चला सबसे ज्यादा चला बतला जब सूतली बं फटता है तो फटने के बाद जो बहुत जादा जो इधर और उदरा चित्रड उड़ते हैं जो कागस के तो ऐसे बताईए कि सबसे ज़्यादा क्या उड़ा सबसे ज़्यादा क्या चला आपका बंदे मात्रम भारत माता कीज़ा है और यह सश्वी परणामन के नर्यद मोदी ज़्यादा को वह तो मैं पूछी रहा हूं कि ब्रांड मोदी तो है ही है तो क्या ब्रांड योगी भी बन गए हैं अब रांड को पसंद आए ओर आमने तिल जीतने का नाम लोगतुंसर को सबसे जाला हिए दिल जिते ने को सशंक्रता गरते होनी को जन्ता कुरसी देती है तो जन्ता ने कमें विश्वास दिया जन्तार ने वे इस दिक बल दी और जन्टा ने सपपा कैची जछूट बोल रहा हूं जनता इनको सबक सिखाया कि जूट यह लोग बोल रहते जनता ने सपप neighborhood कुछ लगा कि कहीं कर देख सप सब्द्रण के कूठ है अजी न इसके लिए जितना सदुभाद दिया जाए मनुझ भाई को और विपक्ष कि उन लोगों को कि उन लोगों ने भी बहुत बड़ा काम किया लगा कि कही कः टही का रोडा भानमती में जो जो उनका एक लक्ष है विकास नहीं यह उत्तर परदेश का लक्ष, उत्तर परदेश में ब्यवस्ता परिवर्तर लक्ष नहीं है, उत्तर परदेश के लोगों के लिए वो खड़े नहीं है, वो तिप अपने कुर्सी के लिए कड़े हैं, और उसके लिए वो किसी को गाली दे सकते हैं, किसी को बुर गुष्ण कुषज़ भी लोगों उत्तर नकाड दिया रुत्रपरदेश की जो सरकार बनी हैं वो सरकार की जिम्मेदारी हैं करेंके लोगं ये भी बात कर रहे हैं लूका छुपी करके ये बात कर रहे कि अब ब्रांड मोधी के बराबर का भी कोई और नेता बीजेपी में जो आ गया है तो ब्रांड योगी की भी काफी चर्चा हो रही है और कहा जाला है कि जो ये चुनाओ लड़ा गया ये दरसल योगी के ब्रांड पर जादा लड़ा गया ने देखें आप लोग जो बिपक्ष के लोग हैं ये बात कहेंगे वोगी इस परिवार में तूटने वाली जलगा नहीं है बिपक्ष को कहीं नहीं चाही है कि ऐसा परिवार भारति राजदीत में आजादी के बार पहली बार आया है जो हम एक दूसरे के फूरक बनके काम कर करते हैं हमेशा उत्तर प्रदेश की जनता के लिए अपना तन मन सब कुछ समर्पित करके रखा है तो यह हम सब के लिए गौरों की बात है कि ऐसा मुखमत प्रदेश में है जो हम सब का नित्रित उत्ता पर ठीक है मनोच तिवारी जी से बात करेंगे उसके बाद सीरे अखलेश मिश्टा के बास चलेंगे मनोच तिवारी साहब एक बात बताईए और लोग पूछ रहे हैं कह रहे हैं कि आप राउल गांधी का कले ट्वीट भी आया था उस ट्वीट को लोगों ने देखा और लोग कहते हैं कि कॉंग्रेस आखिर क्या समिक्षा करती है कि हर जगा हारने के बाद आप समिक्षा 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 और 2024 में अगर एक मजबूत विपक्ष नहीं होगा तो बीजेपी फाइड किस से करे छोटे छोटे दल तो आ जाएंगे एक साथ लेकिन आपका जो धीरे धीरे जो जमीन पूरी तरह से खिसकती जा रही है और 2017 मे भाई आए 2022 में बहन आई लेकिन कुछ नहीं हुआ मतलब लोग कह रहा है कि जितने प्रेंका गांधी ने इंटर्व्यू दिये उससे कम सीटे आई देखे पूरी तफ्तीश के साथ मैंने ये बात से लिए मैं आपका जबाब देता हुआ देखे विगत साथ वर्सों से महज साथ वर्सों से कॉंग्रेस के इस तका भी नहीं है उत्तर प्रदेश में इस बात को हम स्वीकार करते हैं कि लंबे समय से हम साथ श़न में नहीं है तुनाव लोग के तंत्र में जीत और हार लगी रहती है, हमने तुनाव हार गये, हमने उत्तर प्रदेश में एक नई तरीके से राजनेतिक शोंबात की थी, हमारा लख्ष्ठा कि देश की आधी आबादी को उचित प्रतिमिजद तो बिले चुक उत्तर प्रदेश का सबसे ब जैसे साधारन काज करता हूं को भी राजनीति में मौका मिले, जो वे साथ तो नसूना आता हूं भी एक राजनीतिक शोंबात करते हैं, लोग एक और बात करते हैं कि आपकी पार्टी में इतने बड़े-बड़े नेता हैं, जिनका नाम दर असल खुद में ब्रांड है, ले सब्सक्राइब देता हूं, आप मेरी जबाब को सुनिए, मैंने क्या बोला कि देखे, लोग तंतर में एक समय ऐसा भी था, कि लाल कृष्णा अडवानी और अटल भिहारी बाचकरी सब लोग चुनाव हार गया, जिसको ने पर भार्टी डंटा पार्टी, स्टार्टिंग सब्सक्राइब देखे, तो आप मान रहें कि कॉंग्रेस खतम हो गई थी, अब दुबारा से शुरू कर रही है, दुर्भाग ये है, आप को सुनना चाहिए, लेकिन आप लोग उसकी बीज को बाद में काच कर गई, उस बात को पूनों नहीं होने हैं, आप लोग ये जानन से किया, देखे, कॉंग्रेस बहुत लंबे समय से उस्तर प्रदेश में नहीं है, लेकिन कांग्रेस ये का ऐसा गल है, इत्नी से कत्री स वर्सों से भी सत्ता में नहीं होने के बावजूद, उसके राजनेतिक कार्जिकर्ता कॉंग्रेस के प्रती प्रतिवधित हैं, ये है विचारधारा के बल पर एक नई राजिनित की पहले हम इस बात को स्विखार करते हैं कि हम अपनी बात को शायद जनता तक सही धंसे नहीं पहुंचा पाए जिसका परिणाम हुआ कि हमारे पक्ष में परिणाम बेचा नहीं रहा लेकिन एक राजनेतिक तल और जनता के प्रति प्रति बग्दीच होने के नाथि यह हमारा डाई को बनता है कि हम अपनी बहार की सब्चा करते हुए निश्ची प्रूट से आगे का रास्ता करें जनता के प्रति जो हमारी जवाब है यह उसका निर्वान करें बिल्कुल सरव मैं चिंते तो 2024 को लेकर बिल्कुल सेकंड रावंड में आपके पास आउगा सेकंड आउन में जल्देली करते हैं अक्लेश जी के पास मैं बात में आऊगा लेकिन उससे पहले क्योंकि हमाई साथ पुश्पेंद्र जी है समाजवादी पार्टी से तो आप जब समीक्षा की बात आई है तो समीक्षा में क्या पॉइंट निकल कर आ रहे हैं आपकी तरफ से कहां पीछे रह गए कहां कमी रह गई दूसरी बात यह है कि जो वोट ब्यस्पी का जो वोट था वो ट्रांसफर रहा का पूरा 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 दूसरी बात और एक बड़ा हमको जो नजर आया एक तो उनको क्यों ट्रांसफर हुआ मायवत्य जी ने तो कहीं भी किसी मंद से नहीं कहा कि हमारा तूर आप जो पूरा जाए इसलिए हमने बोल जिए के पीचे दिए हुआ उसके बात तो साइलेंट रही और साइलेंट वोट जो उनको गया और एकसे बहुत बाद रोल निवाया कि प्रसेंटेज भी अब आप से जादा है और अगर आप बीज़ेपी की तरफ रुजान जो आप कह रहे हैं इनक्लाइंट थी तो ऐसे तो अगर भायावती जी बीज़ेपी तरफ रहेंगी तो आप कभी नहीं जीव पाएंगे तो आप कभी नहीं जीव पाएंगे तो इसा है सुनिये मैंने कहा जब इस बार आप देखेंगे समाजवादी पार्टी का वोट बैंक बढ़ा है बीजेपी की सीटे कम हुई है अंडर करेंट और साइलेट वोटर अखिलेश जी यह मुझे बहुत शांदार तरीके से समझाएंगे अखिलेश जी दो ही चीजे होती है और यह हम भी लेकर चलते हैं जेब में डालकर घूमते हैं चुनाव से पहले कि अगर कोई पूछ दे कि कौन आएगा ठीक है ठीक है वो आएंगे लेकिन अगर वो आगए तो साइलेंट वो बहुत दिखी और यह भीड का भी मसला तोड़ा समझेगे कि भीड दिखती है लेकिन वोटर में कंवर्ट क्यों नहीं होती पहली चीज़ दूसरी चीज यह है कि अखिलेश आदब तमाम छोटे-छोटे धलों को एक साथ लेकर आया आरेलडी यहाँ पर किसार अंदोलन का एक बड़ा जो प्रभाव था वो देखने को मिल रहा था लेकिन वो भी ऐसा ही रहा वो भी निश्क्रिय रहा तो यह सब जो चीजे थी जो दिखती तो है आज के दौर की बात करूं आज की राजनीती की दिखती हैं लेकिन जब चुनाओ पड़ जाते हैं जब बंद हो जा साइंस नहीं था मैं लगातार आपके चैनल पर रहा हूं और मेरा स्टेट्मेंट शुरू में ही था एटलिस मैं तो समझ रहा था क्या होने वाला है वस्के सेनेरो में भी मैंने बोला था कि सरकार बनेगी बीजेपी किसी के कम जादा हो और मैंने यह भी बोला था तीन सो प लगानी पड़ती है जब आप सत्ता में होते हैं तो बहुत सारे बेनिफिट आपके साथ जुड़े रहते हैं जैसे बहुत सारी योजनाये चला करके आप जंता से डाइरेक्ट कॉमुनिकेट करते हैं उनके टच में रहते हैं राशन वगर इन सब चीजों का विपक्ष में अगर आप हैं तो आपके पास काम करने के लिए मौका नहीं है आप क्यों सत्ता पच्च की बुराई करेंगे मुद्धों को उठाएंगे यह होता है आप जंता को कोई फायदा नहीं पहुंचा सकते क्योंकि सरकार में नहीं है यह निचुरल मौका था निचुरल यूएस प ओच्च के पास बहुत जबर जबर जस्त हैं और पहले से जादा कथिन चुरौतियां पर नवी तरीके की नए टरीके की चुर?", यहां पर मैंने एक लाइन और बोला था चुर। यहां होना कौई बहुत बढ़ी चुरूतियों का मैनेजमेंट कर लेने में कोई पार्टी सक पास पाहली चुनोती थी आंतरिक चुनोती मतलब अपने पिछले परफॉर्म को ही तोर्मा एंटी इंकेंवेंसी जो आप बोल रहे हैं ठीक है यह उनकी अपनी अपनी चुनोती हो गई उन्हीं के द्वारा क्रिएड की गई चुनोती है और दूसरी चुनोती वह है जो विप पक्षी दल इंकेश नहीं करवा पाए मैं मानता हूं किसान अंदोलन का मुद्दा एक मुद्दा था लेकिन किसान अंदोलन कारी और विपक्षी लोग उसका फैदा नहीं ले पाए मैं मानता हूं बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा है था रहेगा लेकिन विपक की तर्टा करते रहे चाहे बुल्डोजर के रूप में चाहे माफिया शब्द का प्रयोग करके चाहे पुड की निलामी करवा करके बहुत जबर्दस तो साइलेंट जो है इंप्रेशन इस चीज का पड़ा है आप यह देखिया बड़े से बड़ा बिजनसमें करोड़ों रू क्यमंत्री हुए नेता हुए सारी चीजे हुए हारवार से पढ़े हुए यहां पर इंटेलेक्शुल्स और प्रोफेशनल रहे आईजी डी आईजी आईजी आईएस पीसियस सब रहे लेकिन यह जो एक क्राइम का मुद्दा था उसको कोई मैनेज नहीं कर पाया अब एक अटेक किया इतनी बड़ी दुश्मनी ली इतना बड़ा खतरा मोल लिया म्यामार मेरी जो एक विराथू एक सादू था उसने यही तो किया बिना किसी राजनेतिक पत्पे होके तो सुरच्छा का मुद्दा सबसे अहम मुद्दा है जो लोगों के दिलों को चूग गया है म पहिलाओं को बेटियों को माताओं को बहनों को ठीक है इस मुद्दे की कोई काट विपक्ष नहीं निकाल पाया ना विपक्ष अपने पास्ट पर्फॉर्मेंस पास्ट कईयों के कारण देखें तो विपक्ष का कैसा समाजवादी पार्टी का एकदम घुंडा-गर्दी व अच्छी चीज देहीं चिंता चिंता की बात है बताएए नहीं नहीं पर अवेंश की परफॉर्मेंस को देखते हुए यह अनुमान लगाया यह सकता है कि पिछले 9 सालों में 20 सालों में अगर नहीं सुधार पाए कॉंग्रेस के पास 7 साल का इस्पिरियंस है आप हर बार 5 साल के बाद चिना होरोगे और बोलोगे अब हम अगले 5 साल के बाद अगली बार देखेंगे तो लोग भी तो अखले जी फिर लोग भी चिंतित हैं कि अग मन्चार क्रिशी कानूनों को वापस कर दिया नहीं नहीं लोग चिंतित नहीं को लाना और वापस करना यह कोई बहुत बड़ी चुनोती नहीं है लोग आज चिंतित हैं मैं आपको बता दू असी और 20 का जो फार्मूला है मैंने आपके चैनल पर बताया था 80% लोग और माल पर लिए चिंतित हैं जो खत्रा 25 साल के बाद आने वाला है 30 साल के बाद आने वाला है या 50 साल के बाद आने वाला है वह फचारा करहें लोग जाने खकगही की भात taki प्रहुत रिख्षी है कि धी ऐसी में संवाब्त नेता आने कि माइने कि का पहले हिसाथ की लिया जाएगा जाए तो ओबर ने पाइं लिक्तर में किए कि आप हैं इसे दिए नहीं नहीं कि है रॉट हैं आप पुजिशनिंग रॉप तो आप उसकी घर्दन काट लेंगे धमकी देंगे थीक अखलेशी दूसरे रांड आपके पास आते हैं सबसे पहला पुश्पेंज जी के पास चेले को फिर सीरे हम आएंगे संधीब दुवे साब के पास पुश्पेंज जी जैसा कि अभी अख्लेश जी भी बात कर रहे थे पुश्पें जी सुनिये गादियान से अख्लेश जी ने भी वही बात की उन्होंने कहा कि आप जो गुंडागर्दी वाला जो टैग है यह जो इमेजरी है इससे आप बाहर ही नहीं आ पाए लोगों के मन में और आपके जो नेता थे जो बड़ोले नेता जो बयानवाजी करत और जी वीडियोज बात बताई अब बात जाओने श्यक्त वाइध उसका जो टाट पार रहा है उसको समझे वह इसले कहा गया जो लोगों पर समाजने सब्सक्राइब आप पारे कैसे सब्सक्राइब लागों समय ए पर चानिए आप पारवां तक चुनिये सब्सक्राइबक गुंदागर्दी वाला जो टैक है क्यों नी उटा पाई भाई ये बता दीजे बस यह बावे जनता का जनाता है उसका आप सुवागत करते हैं दूसरी बात ही है के वोट बैंक भी बड़ा है और जो अभी जो नहोंने कहा कि अप जो बैन नहोंने दिया वो था कि जो गलत मुकदमे जनता पर और समागे साक्षियों पर लगे हैं उनका हिसाब इंदा सेंच थे आप जाए जनता को घरगर जाकर समझाईए कि क्या तात परे था उनकी बातों को क्या तात परे नहीं था अब घरगर जाकर समझाईए ठीक है राजनीती है चलता है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया खयाल है यह दिल को तसल्ली देने के लिए कि राजनीती है सब चलता ह संदीब दुवे साह carne दुबे जी लोग कह रहे हैं और लोग बाहर ये बाते कर रहे हैं कि आप का जो में जंडा यहाँ पर चला में मुद्दा यहाँ पर चला तो राशन का लास्ट ताइम पे चलंग सिर्फ मार्ड तक है मार्च तक है उसके बाद कुछ नहीं है लेकिन जो गरीब तपका है वह दरसल राशन को लेकर आपसे बहुत जादा पसंद है पसंद कर रहा है आपको लेकिन अगर यह मार्च तक है तो फिर यह तो एक लॉलीपॉप हो गया नहीं दो बाते बहुत इंपॉर्टर टीक तो एक मिश्णा जी कह रहे थे मैं उनके कई बातों पर हद तक सहमत हूं कारण यह होता है कि हम लोग कोई बात कहते हैं किसी के मन में कोई भाव आता है तो भाव ऐसानिक उस वेक्ति की बाते सो प्रतिशक गलत होती है उसमें बहु बिपता ना आज है ऐसी आपद ना आज है और किसी परिवार के साथ ऐसा ना हो भारत स्विकार हम लोग को करना पड़ेगा इंद्रा जी ने गरीवी हटाओ का नारा जब वो प्रधान मंत्री ती और आज तक भी भारत में हम प्रधान मंत्री आया और चले गया आती रहते जाते रहते हैं और गरीबों का जो रासन है वो रासन नहीं है साथ वो है कि सरकार तो जब से भारत अस्पित्तु में आया है 47 के बाद हम गरीबों को रासन के नाम पे जो लूट होती थी 97 परसेंट थन या 97 परसेंट रासन लूट लिए जाते जो इन नहीं कहता हूं प्यंद्र की राज की जो योजनाय है उसको स्वेम एक प्रणान मंति जी ने स्विकार किया कॉंग्रेस के आज नितर स्विता नहीं करेंगी इन सभी कम्यों को दूर करके समय जरूर लगा उसको सुद्रिन करके अंति व्यक्ति तक जब राशन नहीं नयाय पहुंचा उनके सा अन्याय हो रहा था ब्रस ब्रस ब्रश ब्यवस्ता उनकी सोचार कर रही थी अगर इसको किसी ने रोका प्रणान मंति जी जी को योगी जी को गलत बोलते हैं जिन्नोंने मोधी जी के हर्जिवजना को उत्रेपरदेश में लाभू पिया तो जनता को दुख हुआ और जनता पर समझी कि मेरा स्थी कोई रहनुमा है तो यह शश्वी प्रधानमंति देश के प्रधानमंति नरेंद्र मोदीनी है जिन्होंने लूट बचा है आपको पता है गाउं की उत्रप्रदेश की क्या इस्तिति है यह एक गाउं का जो दबंग आदमी होता है सब का हिस्ता खा जात पानी उनके घरगर तक पहुँचा है कोशिश हुई हो सकता है हमने स्टॉप प्रतिशत कोशिश करी 10 प्रतिशत आपनी नाकामी भी श्रिकार करी विपक्त चिलाता रहा हमने कहा कि तुम जो जो बाते कह रहे हो वो ठीक भी हो सकती है लेकिन हम इस सब को दूर करेंगे तो हुआ हम यहां जान जा को दिल जीता है और लोटा पाटी भी खत्म हो लिए है उत्तर फ्रते इस ते थी पैसान थी ती तो ब्यवस्ता है बदली है व्याति बदला होई लेकिन दिरे धीरे बदले का बदला मेंыт lost Each दर्र, सब्सक्राइब करते हैं तो ऐसे में आप जो भी कहेंगे बहुत जादा पॉसिबिलिटी कि ठीक है रहे होंगे रूट पर जो काम है वह आपने किया होगा तभी मैजॉरिटी आई है लेकिन मनोश तिवारी साथ मनोश तिवारी जी जैसा कि मैं एकलेश जी से नहीं है आप इस चीज को समझे 2017 में राहूल गांदी और अब 2022 की में बात करो तो प्रेंका गांदी दोनों आकर देख लिए बहन भाई अब क्या बचाए आपके थर्ड कोई फेस है जिसको आप ट्राइक करने की कोशिश करेंगे और लोग तो यह कह रहे हैं कि चुनाओ थे प्रेंका जी चुनाओ खतम खेल खतम अब आपसी है अब यह इस एक वरिश्ट का प्रकार है जड़ा भारत का राजनेती की टिहास कर पुरा सा समय मुझे एक बिलेंटे लिए देगा नहीं सब्सक्राइब बहूत इजी है बहुत इजी है इतियास पर राजनेती की बाते कर और उनको बोलने भी नहीं देना है अरे मैं यसस्वी जी के बारे में बता रहा हूं में सुनको लीजिए पने चैनल पर अब अखिलेश जी वरिश्ट कत्रकार है मुझे यह बता दे कि मानगी यसस्वी प्रधान मंत्री जी जब गुजराच के वुखे मंत्री थे उसके पह कि जनता के संघर्ष के में वह एक लाधी था है हो गुजरात में भारते जनता पाटी की अंदुनी स्थिति खरात थी तो नरेंद्र मोदी को बफर मुखे मंतिल बना दिया गया वह सब्ता में आये तो यह ने अपने काम को दिखाया राहूर गांदी 15 वर्सों से सिर्थ उनके बारे में किया जा रहा है इसमें मीजिया का भी बहुत बड़ा हाथ है मैं आपको बताता हूँ राहूल गादी संघर्ष कर रहे हैं वो बलत है और नरेंद्र मोदी जी अचानक आ जाते हैं तो उनको यसस्वी हो गए और राहूल गादी संघर्ष कर रहे हैं तो उनक बहुत अच्छी है बहुत अच्छी है आप हमारे नेता रीप्राइब पुरा जिजाय करें लिए ने पार्टी जीत गई अब आप लोगोने पोजान सुगते हैं लोगों ने कांगरेश खतम हो गई राजी वाजी के साथ कोंगरेश खतम हुई राजी वाजी के साथ के बात कर रहा है और शायद करेक्शन जो है दिसकनेक्ट हो गया है लेकिन यह जरूर पूछना चाहेंगे कि कह रहे हैं कि राहूल गांटी संगर्ज कर रहे हैं अब है नहीं तिवारी जी वरना सवाल जरूर करतें अखिलेश जी कुछ कहना चाहते हैं लेकिन तेवारी जी अगर जुड़े तो ठीक है चले तेवारी जी फिलाल के लिए डिसकनेक्ट है और अखिलेश जी कहना चाहरा है अखिलेश जी देखे मैं बताओं एक तो सम्मान है कॉंग्रेश हो या कोई भी विपक्षी दल हो हाथ जीत होती रहती है इसमें भी कोई डाउट नहीं कि कॉंग्रेश के पास सबसे जादा अनुभा रहा है लेकिन बाद जो राहुल गादनी के संखर्स की है न तो मुझे बड़ा कोफ्ट होता है अपनी किसमत पे काश मुझ कॉप्टर से जाते हैं प्रचार करके आते हैं सर वह भी याद आता है कि किसान आंदोलन के सपोर्ट में और 25 तारिक को पता लगता है कि राहुल गांदी साब तो कहीं और चले गए तो ये भी एक संखर्स की पता नई ने उसी तरीके का संखर्स मैं भगवान से प्राथना करता हूं कि मुझे भी मॉका दे कि हेली कोप्टर में बैठके मैं जाओं और घूम के आ जाओं संगर्स किसे करते हैं मैं पक्ष पीपक्ष दोनों की बात करता हूं आप मोदी जी के आरंभिक जीवन को देखो जो पैदल यात्रा करते थे ट्रेन और बस से आप और बीपक्ष में देखिए कौन सही रहा कौन बुरा संगर्स मुला सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दो मेलपूर खाई थी मुझे लगता है मुझे बड़ा दूख हो रहा है कि आप एक पत्रकार होगे बाला लाला लाजपत राएं नाथी खाई आपको चैलेंज करता हूँ मुझे एक बात बता दिए आप इतिहास मत समझाइए मुझे दुनिया का कोई ऐसा पॉलिटीशियन बताईए जिसमें पूरे दुनिया के इतिहास को एक किताम में कंपाइल कर दिया हूँ इवाद नहरू दस साल तक नहरू जियन में रहे सुरी जियन में आपको अब नहरू की कितार पर लोट में आपको जोड़ी है चलिए अब नहरू जी भाशार देने थोड़ी नाएंगे सब तीवारी जियन थोड़ी नाएंगे जो उनके नाशन पर लोट मिल दाएगा ठीक है चलिए तुछ करदेता है। तुछ कि चली तुछ कुछना है। पुषपेंदर जी आपकी बाजुवाली खिड़की पर है यह और जाना चाने कि आप आपने कहा कि संगर्ष किया मुलाइम सिंह यादव ने भी संगर्ष किया तो यह जो संगर्ष होता है पीड़ी में अगली पीड़ी में तो फिर संगर्ष की वैलियू है वो घड़ जाती है क्योंकि अखलेश यादव को उत्ता प्रेम क्यों नहीं मिल रहा है यह आप से है आप मुझे पताइए नेहरु जी कितना पैदल चलते थे आप मुझे कारे जो आज होती है वह उनके टाइम पर होती है कि दुनिया की बेहतरीन कारें होती ही के महान नेता थे प्रदान मंत्री थे वह सारी चीज़े मानने है लेकिन अगर संगर्ष की बात करें तो आप सं उन्हें किया था मैं यूपी में भी बहुत सारे ऐसे नेताओं को बताऊंगा पार्टी ओको बताऊंगा जिनकी पहली पीड़ी ने संगर्ष किया है जिनके पास जाने के लिए साइकिल और मोटर साइकल तक से उन्होंने रातरा की है संगर्ष आप बासपेई जी का देखि लेकाप्टर में बैठ गया और चलिया झीज Lebens नहीं है पहलेगे पहलेगे नेता जो संहर्ट कर पार जाते थे ते आज कहाँ पाइगे आप तो और शो कहाँ कर filming केर है किने जैनल आपको बता रहा हूं बीजेपी ने ऐसे लोगों को भी एंपी और उसमें टिकट दिया गया है रही बात संघर्ष की तो एक संघर्ष के बाद आपको अपना फल मिलता है जरूरी नहीं है कि आप हमेशा सब्सक्राइब क्या है राहूल गांदी का संघर्ष का पीक पॉइंट कब आएगा बता दिजिए तिवारी जी बहुत देर से वेट कर रहे हैं कि उनका उनका संघर्ष का ये पीक पॉइंट चल रहा है कि अभी पीक पॉइंट आना बाकी है राहूल काधी जंता के प्रदी प्रदी पिलोग है चुनाव जीट कर आते हैं जंता सब्सक्राइब कर लोग को अपने ही जंता को और उनके सोच के प्रटिया को मिली बठा रहे हैं आपको देता हूं और विपक्षियों को देता हूं कांगरेस को भी देता हूं अब आप तह कर लीजिए कि 5 साल में आएँगे कि 15 साल संघर चलेगा कि 25 साल की 35 साल मिश्रा जी राजिनीद में इसका कोई पिसलेशन नहीं होता है राजिनीद प्रतिबध्धता है और हम प्रतिबध्धीत लोग हैं हम कॉंग्रेश सकता में नहीं है कॉंजरी सुन को दिजिए सुनने की चंता लखिए साथ वर्सों यह जो बहुत हिता आप दर्शार है तेविजन प्रियंका गांदी जी मुख्यमंत्री का सपत ले रही है को गांदी नियस को प्रदान मंतुरी दिखे रहते हुए ऐब पूल सुब द्रॉध विज्व में ऊचति है पूल में Dan प्रवार जी जो कुछ सोच कर आए आज भोल देगे तिवारी जी प्लीज के कई राज्यों में नहीं है तो अब इस विद्ध करें का समय है तिवारी जी रुकिये वाइए इसको स्विकार करते हैं तिवारी जी जनका के पती पती बदीत लोग है राहुल गादी चुना वहार करेंगे हैं वाई चुना करेंगे हैं स्वार कानून मंत्री जो कानून मंत्री थे सल्मान खुरशीद साहब उनकी वाइफ है लुइस लुइस खुर्शीद वो उत्रप्रदेश में फर्खावाद जो जिला है वहां की सदर सीट से चुराव लड़ी थी लुइस खुर्शीद सलमान खुर्शीद की जो वाइफ है महस 2000 वोट पड़ा है और दूसी साइट थे बीजेपी के मेजर सुनील दर्द दुए दी एक बात है जो मैंने जो मैं अपने बिपच्छी बंधुओं से मैं बोलता हूं तो उनको बुरा लगता है कभी आपकी तूती बोलती थी अब वो इतिहास के पन्ने में दफन हो गया है 1950 में आपकी सरकारती तो अब आप क्या चाहते हैं मैं यह बोल दूं कि यूपी का हैं आप जानना भी नहीं चाहते हैं आप यह चाहते हैं चुनाओं हारने के बाद भी हम यह बोले की चुनाओं जीत गए हैं बिल्कुल दिलासा देलिक बात हैं तो पूरुवा घ्रह है ना यह इनको घर्त में आपने बताया लूइस कुर्सी 2000 वोट पाई है तो अब उनको किया बोलेंगे उनको यह बोलेंगे कि आप इंट्रेut好啦 करेंगे इती साल करेंगे यह दित्स साल करेंगे संमय की कमी के का दुबे जी पहले तो यह बता दीजे कि आब क्योंकि जाते आते दर्शक भी थोड़ा सुन लेगे तो अच्छा रहेगा पॉजिटिविटी रहेगी थोड़ी बता दीजे कि क्या आपके दिमाग में है कि इस बार अगले जो पांच साल होंगे उसमें क्या कुछ अलग देखन करती है कि वो बदलाव का नित्विट करें कई ऐसी चीजे हैं जिसको करना परदेश के लिए आवश्यक है वो सारे विश्य हमने एलेक्षन जब और रहे थी तो अपने गोश्टा पत्त में जारी किया उसको संकल्पत्त में जारी तो उसको करेंगे और उस विश्य पे हम का करेंगे ताकि आम जनों का जो दिल है का जो बिश्वास हे भारती जनता पार्टी में वुर बना रहीजें कि मधार्तकि बाति गलें धी पहले इसी पारडी कि जो लगातार सक्था के बात भी जन्ता उसको पर रिगता देती है यृहीं तो ज्वागता स्था नहीं कर भांतर बंद अब ये दिए सब्सक्राइन है जीत की ये आपको बहुत-बहुत करने के लिए किनरेश आपको बहुत-छुक्राइब तो आज कारकरम जो था वो यह था कि अखिर जो पार्टिया है जो हार गई है और समिक्षा की बाद जो चल रही है तो समिक्षा के बार कब तक परिक्षा होती रहेगी यह भी एक बड़ा सवाल है और साथी साथ बीजेपी की जीत के साथ अब क्या बदलाओ प्रदेश में दे पाएगी आने वाले समय में इंतजार रहेगा फिलाल के लिए शुक्रिए